पार हुए आतो जैने दोस्तों आसा करता हुए आप सभी बर्चे होगे दोस्तों आज हमारा एक्सपारीमेंट क्या होगा कि ये देखी नौर्मल पेन की फॉर्फित नहीं की पेन दो रूपए के मिलता यह पर और और इस पन में जो स्याही बहरी जाती है दोस्तों उस स्याही में जो द्रब्य पदार्थ होता है तरह लिक्विड जो भर रहता है उस लिक्विड को और स्याही की कलर को हमाल अलग करने की कोसिस करेंगे और देखते हैं कि इसमें कामयाब होते हैं कि नहीं होते हैं चले बने र बल्व में पेंधाये लिया और पीछ त्यहर को निकालेंगे चलिये निकालते हैं साही तरफ पर, इतनी शाही थे 2 भूंध। यह दोस्तों इस पेन में देखने में लगता है वो सारी होगी लेकिन मत तो दो बूंद राती है इसमें पर में साही निकाल ली अभी इसको क्या करेंगे डारेक्ट एसे इसको रखेंगे ऐसे और नीचे से सिंपली इसमें लगाएंगे आग अब इस तिकार मोने के इंदिराद करते हैं दोस्तों और देटें लियो एक्षन तो दोस्तों आइटिंग हमारी डियक्षन जोद पूरितास कम्प्रेट हो चुकी है अब हम क्या करेंगे जो बल्वरस साही हमने डाले इसको हम अलत करके निकालते हैं इसको यह काट्री तो तू वी कुआ है और आपको दिखाते हैं कलर कैसे अलग हुँ आप देखिए गयो है इसमें मैं निकल रहा हूँ घि देख सकते हूं यह देखिए जैसे ही मैंने डाला पानी इसका देखिए पानी जो है तो अलग होके निकल लिया है यह देखिए आज से दिखावड़ें जूंटर के यह देखिए मैं दोबारा डाल रहा हूँ कि यह देखिए नॉर्मल पानिया और जो स्याही थी दोस्तों हमारी पूरी इसमें अंदर जमी हुई है देख सकते हैं अब उसका जो लिक्विड है लिक्विड हो चुका है यह लिक्विड आ गया है हलका हलका नीला इसलिए है क्योंकि देखिए कलर था तो अग्दम प्योर क क्योंकि नहीं निकाल सकता इसका थालका फूल कलर तो आएगा ही लेकिन लिक्विड जो है इसका तो अलग हो चुका है दोस्तों और स्याही जो है तो नीचे इसमें बैट चुकी है अगर यह कांच का टुकड़ा हो तक कोई या फिर चाइना वाच वगेरा होती तो मैं डार सकते हुआ है कि मですね wie के और पानी जो है इसक द पानी को द Totally चुका है तो देखा आपने दोस्तों स्याही को स्याही में जो लिक्विड होता है है लिक्विड को अलग खिया दा सकता है तो चल्थ यह लाइक कर थियो सब्स्क्राइब कर दिए चाल अरら हो हमारे अगली वीडियो में तब तक के लिए जाएंगे